दोस्तो आज मैं आपको प्याज से जुड़ी हुई पहुत ही रूचक बाते आपको बताऊंगा तो आईए देखते हैं प्रचेनकाल से ही रसुई घर कराजा प्याज को सिहत मंद के लिए काफी फैदयमन माना जाता है हैजा और प्लेक जीसी विमारी के दोरान प्याज को एतिहासिक रूप से एक निवारक दवा के रूप में इस्तमाल किया गया था प्याज का इस्तमाल 4000 इसा पूर्प से होता रहा है इसने प्रकृतिक चीनी विटामिन A, B6, C तथा E और सोडियम, पोटेसियम, लोहा जैसे खनित, सहित और फाइबर सामिल है प्याज फॉलिक एसिट का भी एक अच्छा सुरूत है प्याज की कई किस्मे होती हैं जैसे लाल, हरा और पीला अलग-अलग रंगों के प्याज का अकार भी अलग-अलग होता है क्या आप जानते हैं, दूसरे विश्य यूदिक दोरान प्याज के इस्तमाल सैनिकों के जखमों के उप्चार के लिए किया गया कई खुबियों के कारण प्याज को रसोई घर का राजा भी कहा जाता है विशे सग इस तत्य को स्युकार करते हैं कि प्याज अस्तमा, इलर्जी, प्रॉंकाइटिस, आमसर्दी से संबंधित खासियादी के रोगियों को बहुत रहत प्रदान करता है प्याज में मौझोद बायोटीन स्वास्त पर कई सकरात्मक प्रभव डालता है जिनमें से एक टाइब टू, डाइबिटीज से जूरे लक्षनों को कम करता है प्याज में एक क्रॉमियम भी होता है जो बलड सुगर के अस्तर गों नियंद्रित करना में मदद करता है और मांस्पेशियों और सरीर के कुसी काओं को धीमा क्रमे गुलकोज जारी करता है प्याज में मतपूर्ण मातरा में मौझूद फाइटो केमिकल सरीर के वितर विटामिन सी के उतेज़क गुरूप में कारिकरते हैं जब प्याज खाते हैं तो विटामिन सी और आपकी इम्मुनिटी सिस्टम और मजबूत हो जाता है कंचे प्याज को 2-3 मिनर तक चवाने से मुह गले और होट जैसे अस्थानों में मौझूद सभी बैक्टिरिया खतम हो सकते हैं प्याज के रस और सहत के बरावर मिश्रन से गले के समस्याँ और खासी के लक्षनों को दूर करने में मदद मिल सकती है प्याज को और सेटीन में समरिध है जो बहुती सकती साली एंटी ऑक्सिडेंट योगिक है जो लगता रोक थाम या कैंसर के प्रशार को कम करने से जुड़ा है प्याज योँ छमता बढ़ानेक में बदत करने के लिए भी जाना जाता है इस मामले में सफिद प्याज बहतर है प्याज में अधिक फाइबर है जो स्वास्त और निमित पाचन तंत्र को बनाये रखने के लिए अच्छा है फाइबर अपच से होने वाले दर्द को भी रोकता है आईए अब जानते हैं प्याज के दुस्प्रभाव क्या क्या हो सकते है प्याज अधि खाने से पेट वे परिशानी हो सकती है प्याज को गर्भोती या बच्चों को अस्तनपान कराने विल महिलाओं में समस्या पैदा करने के लिए जाना जाता है प्याज का तधिक से वन आत के काम काज में बाधा पहुँचा सकता है और अक्सर विभिन स्वास्त मुद्व जैसे गैस भारीपन उल्टी आदि के कारण बन सकता है कुछ लोगों को प्याज से अलर्जी हो सकती है और इसके रस को तवचा पर लगाने से जलन और दाने भी हो सकते हैं मिलते हैं एक और मचेदार वीडियो में तब तक के लिए टेक केर गुडबाए जाहें